नमस्कार मित्रों दर्म इत्यास रहस्य चैनल में आपका फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मुंगा रत्न के भारे में अक्सर हम देखते हैं कि जिन लोगों की कुनली में ग्रहों के स्तिती सामानिय नहीं होती है वो लोग ग्रहों से जुड़े दान, मंत्र, जाब, यंत्र, पूझा, रत्न, दारण करने जैसे उपाई करते हैं तो आज हम आपको बताएंगे मेस और हुरस्चिक रासे जुड़े एक एसे रत्न के बारे में जिसको दारण करने से आपका सोया हुआ भाग्या जाग जाएग तो आएए जानते हैं मुगा रत्न किसे और क्यों धारण करना चाहिए ये जानने से पहले मित्र, अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरणती हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके पास में दी गए घंटी को जडरू दबा दें ताकि आपको नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिल सकें और मित्रों अगर आप भी मुंगा रत्न के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीएगा साथ ही कॉमेंट में लिख देजीगा जैसी कुरुष्णा सास्त्र के अनुसा मुंगा रत्न की मेश और हुष्णिक रासी के स्वामी मंगल ग्रह से जोड़ा गया है कहते हैं कि यदि कुनली में मंगल के स्थिधी कमजर हो तो उन जातों को मुंगा पहने की सला दी जाती है इस रत्न को पहनने से मंगल की दसा मजबुत होती है जिसी से इस ग्रह के सुप्रभाव में उरुद्धी होने लगती है बता दे की मुंगा रतन?", सुन्दर और आकाशित रंकों के होने की कारण ही इस 9 रतनों में से एक्र माना जाता है 9 ग्रव में से ये साथ ग्रह को 첫 चाया ग्रह माना गया है इन मेंसे कुछ ग्रह देव देत्य ग्रह भी कहलाते हैं इन देव ग्रहों में गुरु सुरिय चंद्र बूद मंगल वह सनी आते हैं जहां दक जीवन की बात करें तो इसमें पराक्रम का अत्यन प्रभा होता है पराक्रम का कारग मंगल माना गया है मंगल जहां विवा संबदीत परेसानियों पेदा करता है मंगलवार के कारक देव हनमान माने गए हैं वहीं मंगल का रत्न मुंगा माना जाता है यदि कोई जहातक सही समय पर सही विदी से सही भार का मुंगा कुंडली में मंगल के अनुरुप धारन करता है ये रतन उसे करोड़पती बना देता है मुंगा एक एसा रतन है जो लोगों की किस्मत बदल देता है जो भी व्यक्ति हनुमान जी को एक बार केवल सच्चे मन से याद कर लेता है उसकी रक्सा सुवयम हनुमान जी करते हैं जिसकी भक्ति से हनुमान जी को प्रसन हो जाए उसे कोई भी दुख नहीं हो सकता है। मंगलवार के दिन यह उपाई करना बहुत ही लापकारी हो सकता है। और आप हनुमान जी की कुरुपा से बहुत जल्दी आप करोड़पती बन सकते हैं। मंगलवार को खरितकर उसी दिन धारण किया जाए। तो उत्तम फल की प्राप्ती होती है। मंगा यता समवो होने पर सोने या चांदी पर बनवाकर पेंट सकते हैं। ऐसा करने से परिवारिक जीवन, विवात, दामपतिय जीवन, नकारत्मक शक्तियां अवस्य दूर होते हैं। तो मित्रों ये था मुंगा रतनक किसे और क्यों धारण करना चाहिए। अगर आपको ये गनान अच्छा लगा हो। अगर आप ये बातों में सहमत हैं तो उम्वित करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को एक लाइक जरू कर दीजिएगा और एसे ही वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके पास में दी गई घंटी को जरू दबा दीजिएगा।